हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आज के हमारे इस नए वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ITI multi cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें ITI multi cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे अपना एसआईपी और लमसम के साथ क्या करेंगे। ITI multi cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि मल्टी कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये एक moderate high risk mutual fund है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो रिटर्न है उनचास पॉइंट आठ नौ परसेंट का रिटर्न है एक साल का। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो तीन साल में इक्कीस पॉइंट आठ पाँच परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में इक्कीस पॉइंट चार जीरो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है इक्कीस पॉइंट एक सात परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। क्या मिल सकता है ये चीज़ मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है अट्ठाईस रुपया तेरह पैसा। रेटिंग की अगर बात करें तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है तेरह सौ तिरानवे करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा करते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक आप स्टॉक पे अपना अकाउंट ओपन नहीं किया है और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करते हैं तो फिर आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो फिर एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता है इकहत्तर हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपया, यानी एक साल में एसआईपी के थ्रू आपको करीब अठारह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
तीन साल की बात करें, तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता है दो लाख चौरानवे हज़ार सात सौ पच्चीस रुपया, यानी तीन साल में एस I P के थ्रू आपको तिरसठ परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का, तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता पाँच लाख बिरानवे हज़ार एक सौ अड़सठ रुपया, यानी पाँच साल में आपको एस I P के थ्रू संतानवे परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम करते तो फिर एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख उनचास हज़ार आठ सौ नब्बे रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख अस्सी हज़ार नौ सौ सोलह रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख तिरसठ हज़ार छः सौ नब्बे रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है, टोटल अठहत्तर स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन है उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है H D F C bank limited financial क्षेत्र, I C I C bank limited financial, Reliance industrial limited energy, I T C limited consumer staples, Jindal stainless limited metal and mining, Lupin limited health care, Mphasis limited technology, Infosys limited technology, N T P C limited energy, Vedanta limited metal and mining के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे अंठानवे पॉइंट चार और कैश पे है वन पॉइंट छः परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की अगर बात करें तो फाइनेंशियल पे है अठारह पॉइंट चार, कैपिटल गुड्स चौदह पॉइंट एक, अदर्स नौ पॉइंट आठ, कंस्ट्रक्शन नौ पॉइंट तीन, टेक्नोलॉजी नौ पॉइंट एक, हेल्थ केयर सात पॉइंट नौ, मेटल एंड माइनिंग सात पॉइंट सात, एनर्जी सात, ऑटोमोबाइल छः, सर्विस पाँच पॉइंट आठ और कंज्यूमर स्टेप्स पे है पाँच परसेंट। यानी कि अगर आप ITI multi cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इनकी एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो है तीस पॉइंट आठ पाँच और पीबी रेशियो चार पॉइंट छः जीरो। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आपको एक हज़ार रुपया का करना होगा और अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप पाँच सौ रुपया से आप अपना एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं ITI multi cap fund का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में उनचास पॉइंट नौ, तीन साल में इक्कीस पॉइंट नौ, पाँच साल में इक्कीस पॉइंट चार और एनुअल है इक्कीस पॉइंट दो का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity multi cap mutual fund का एक साल में पैंतालीस पॉइंट तीन, तीन साल में इक्कीस पॉइंट पाँच। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल या फिर तीन साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न दिया है और रिटर्न रैंक की भी कैटेगरी पे देखेंगे तो काफ़ी अच्छा रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे है। तो अगर आप एक multi cap mutual fund ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी और लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अगर इनकी टारगेट की बात करें कितने दिनों तक मुझे एसआईपी या फिर लमसम को होल्ड करना है तो लमसम को जो आपको होल्ड करना है वो कम से कम अगर छः साल आप होल्ड करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलेगा। और अगर आप एसआईपी करते हैं तो एसआईपी में दस साल तक अगर आप कंटिन्यू एसआईपी रखेंगे तो फिर एक आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करते हैं तो इनका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट चार तीन परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीन महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. इसके टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना होगा। <clears throat> यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको बीस परसेंट टैक्स देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना है। इनकी fund house and investment objects की बात करें <clears throat> तो ITI mutual fund का जो टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है वो है बिरासी सौ बिरानवे करोड़ का। ITI multi cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया ITI mutual fund की तरफ से। प्रदीप गोखले अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है बिरासी सौ तिरानवे करोड़ का और लेटेस्ट ने भी अट्ठाईस रुपया तेरह पैसा। ITI multi cap fund direct growth ये एक मॉडरेट रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट पाँच सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम एक हज़ार रुपये का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीन महीने के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है निफ्टी 500 मल्टी कैप पचास अनुपात पच्चीस अनुपात पच्चीस टोटल रिटर्न इंडेक्स। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया ITI multi cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।